नमस्कार, रात के नौ बज रहे हैं। मैं राकेश शर्मा आपके रूबरू हूं और आज दिन भर क्या बड़ी खबरें रही हैं, बड़ा अपडेट रहा है, उसके ऊपर चर्चा आपके साथ इस बुलेटिन के माध्यम से साझा करेंगे। तमाम बड़े घटनाक्रम पूरे दिन भर जो चर्चा में रहे हैं या कल आगामी दिनों में जिनके ऊपर चर्चा होने वाली है की बात आपके साथ करेंगे। और बुलेटिन की शुरुआत हेडलाइन के साथ करते हैं। आज पुलिस की भर्ती थी और पुलिस भर्ती में किस तरह के इंतज़ाम किए गए थे इसकी बात करेंगे। और इन इंतज़ामों के बावजूद, क्योंकि पुलिस की भर्ती पूर्व में जो पेपर लीक हुआ था उसके बाद रद्द कर दी गई थी और आज जो दूसरी बार परीक्षा हुई है इसमें भी कितने जो आवेदक हैं वो नदारद रहे हैं, वो सेंटरों में नहीं पहुंचे हैं। कारण क्या थे, क्या पूरी व्यवस्था किस तरह से की गई थी की जानकारी आपसे साझा करेंगे। इसके साथ ही कोविड की बात करेंगे। ओमिक्रोन का खतरा हिमाचल में लगातार बढ़ रहा है और इस खतरे को देखते हुए जो सैंपल हैं उन्हें दिल्ली जांच के लिए अब भेजना शुरू कर दिया है स्वास्थ्य विभाग ने और अब तमाम जो सैंपल हैं उनकी जांच दिल्ली में भी होगी। ओमिक्रोन जो वेरिएंट है उस की जांच होगी। इसमें ओमिक्रोन के जो नए मामले आ रहे हैं उनमें ओमिक्रोन वेरिएंट है या नहीं, और इस के लिए जो सैंपल हैं वो अब सिलसिलेवार तौर रूप से दिल्ली भेजे जा रहे हैं। पूरी खबर विस्तार से चर्चा करेंगे। मानसून की बात करेंगे। मानसून शुरुआती दौर में ही हिमाचल को बड़ा नुकसान पहुंचा रहा है। कहां कितना नुकसान हो चुका है और कितने लोगों को अभी अपनी जान मानसून की वजह से शुरुआती दौर में ही गंवानी पड़ी है, इसकी बात आपके साथ करेंगे। और साथ ही भाजपा की बात करेंगे। भाजपा के लिए आज एक दुखद खबर सामने आई है। हालांकि ये कहा जा सकता है पिछले 24 घंटों से भाजपा के लिए तीन बड़े जो झटके हैं वो हिमाचल में लगे हैं, क्योंकि हिमाचल में भाजपा ने तीन बड़े नेताओं को खो दिया खो दिया है। और इसमें आज सोलन जिला में दो नेताओं का की का निधन हुआ है और इस की पूरी विस्तार से बात करेंगे। इसके साथ ही HRTC कंडक्टरों की बात करेंगे और इन्होंने हड़ताल की चेतावनी दी है। कब से ये हड़ताल शुरू करेंगे, क्या इनके मुद्दे हैं और क्यों इनके मुद्दों पर जो उन्हें पूरा नहीं कर पा रहा, कर, निगम पूरा नहीं कर पा रहा है, इसकी बात करेंगे। इसके साथ ही वनों की बात करेंगे। हिमाचल में कहाँ पंद्रह हजार हेक्टेयर में नया जंगल तैयार करने की तैयारी जो है वो की जा रही है, इसकी चर्चा करेंगे। इसके साथ ही जीबी पीए पे स्केल की बात करेंगे, क्योंकि इसको लेकर के भी बड़े सवाल बुलेटिन के माध्यम से भी और अन्य तमाम माध्यम से उठते रहे हैं। क्या पूरा मसला है, इसकी चर्चा करेंगे। इसके साथ ही आज सिलाई अध्यापकों ने बड़ा किरदार निभाया है पंचायतों में, और सिलाई अध्यापकों ने जो अध्यापिकाएं पंचायतों में हैं उन्होंने क्यों पंचायतों की कमान संभाली थी, क्या कारण रहा है और उनकी मदद से कितना लाभ जो है वो विभाग को हुआ है, इसकी चर्चा करेंगे। इसके साथ शास्त्री अध्यापकों की बात करेंगे, बिजली बोर्ड के कर्मचारियों, कंप्यूटर शिक्षकों की बात करेंगे। भाजपा और कांग्रेस को लेकर के भी क्या अभी अंक गणित बन रहा है, क्योंकि भाजपा की हैदराबाद में आज एक जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी समिति की बैठक है थी, उसको लेकर के और कांग्रेस ने क्या हिमाचल में रणनीति विधानसभा चुनाव को लेकर के तैयार की है, इसकी भी बात करेंगे। शुरुआत बुलेटिन की ओमिक्रॉन से करते हैं। कोरोना वेरिएंट को लेकर के जो ओमिक्रॉन का नया वेरिएंट है उसमें सब वेरिएंट वी ए टू, इसकी जांच अब हिमाचल में हो रही है। अभी तक के जो तमाम मामले सामने आए हैं उनमें ये वेरिएंट है या नहीं, इसे लेकर के स्वास्थ्य विभाग सजग हो गया है और तमाम जो मामले सामने आ रहे हैं कोरोना के, उनकी जांच के लिए दिल्ली सैंपल भेजे जा रहे हैं ताकि इनमें ओमिक्रॉन की पहचान हो सके। ये एक बड़ा कदम उठाया गया है क्योंकि अब जो मामले हैं वो बढ़ने शुरू हो गए हैं और ओमिक्रॉन का कितना खतरा आने वाले दिनों में हो सकता है, स्वास्थ्य विभाग इसके प्रति पहले से सजग हो गया है, अलर्ट हो गया है और इसे देखते हुए ही ये सैंपल जो हैं वो दिल्ली भेजे जा रहे हैं। अब इन सैंपलों की रिपोर्ट हिमाचल में आना शुरू होगी और अगर ओमिक्रॉन वेरिएंट जिसे बी ए टू कहा जा रहा है, ये किसी में लक्षण इसके पाए जाते हैं तो उसी हिसाब से शुरुआती लक्षणों के दौरान ही उपचार जो है वो शुरू हो पाएगा। फिलहाल तेज़ी के साथ जो भी मामले सामने अभी आ रहे हैं कोविड के, उन्हें दिल्ली में जांच के लिए भेजा जा रहा है और जीनोम सीक्वेंसिंग की ये जांच जो है वो दिल्ली में फ़िलहाल हो रही है। और अभी तक हालांकि कोई भी मामला जो है वो ओमिक्रॉन का सामने नहीं आया है, लेकिन जांच जो है वो लगातार जारी है। आज जो कोविड के मामले सामने आए हैं उनकी बात करें तो आज 43 मामले कुल सामने आए, कुल प्रदेश भर का ये आंकड़ा है और इसके साथ ही 672 कुल आंकड़े, कुल जो मामले हैं कोविड के वो अब तक हो चुके हैं। 43 मामले भी आज इस वजह से कम कहे जा सकते हैं क्योंकि सैंपल आज कम लिए गए, रविवार का दिन था और सैंपल भी कम हुए हैं और इस वजह से आज के जो ये मामले हैं इनका जो आंकड़ा है वो 43 पर नज़र आ रहा है। फिलहाल मामलों की बात करें तो 14 कांगड़ा जिला से सामने आए हैं, चंबा से 10, मंडी से 7, हमीरपुर से 5, शिमला से 4, लाहौल स्पीति से 2 और एक बिलासपुर से एक मामला आज कोविड का सामने आया है। इस समय अगर बात करें तो कांगड़ा जिला में सबसे एक्टिव जो ज़्यादा मामले हैं वो कांगड़ा जिला से हैं। यहाँ 242 मामले सक्रिय हैं। इसके साथ ही अगर अन्य जिलों की बात करें तो मंडी में इकहत्तर, शिमला में चौहत्तर, हमीरपुर में उनसठ, बिलासपुर में चौदह, चंबा में इकहत्तर, किन्नौर में तेईस, कुल्लू में इकतीस, लाहौल स्पीति में उन्नीस, सिरमौर में सैंतीस, सोलन में उन्नीस और ऊना जिला में बारह मामले इस समय सक्रिय बने हुए हैं। इसके साथ ही बात मौसम की करते हैं। मौसम का खतरा जो है वो शुरुआती दिनों में ही बन गया है। इस समय मौसम की अगर बात करें तो 25 लोगों की जान शुरुआती दौर में ही मौसम के चली गई है। यानी अभी तक मानसून को आए हिमाचल में पाँच दिन हुए हैं और इन पाँच दिनों में 25 लोग मानसून मौसम की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं। अलग अलग हादसों में इनकी मौत हुई है और मौसम विभाग ने भी सात जुलाई तक और ज़्यादा मौसम के ख़राब होने अलर्ट की संभावना जताई है। उस दौरान भूस्खलन, रास्तों पे पत्थर गिरने की जो संभावनाएं हैं वो पूरे प्रदेश भर में जताई गई है। अलग अलग जगहों पे हादसे हो सकते हैं, ख़ासतौर पे उन जगहों पे जो अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं या जहां से सड़कें पहाड़ी मार्गों से होकर के गुजरती हैं और पूरब में भी जिन मार्गों का इतिहास भूस्खलन का रहा है और जिन मार्गों पर पूरब में पत्थर गिरते रहे हैं वहाँ पे सजग होकर के गुजरने की अब ज़रूरत है। ये मौसम विभाग की तरफ से चेतावनी दी गई है और मौसम विभाग का कहना है कि सात जुलाई तक जो यात्राएं लोग कर रहे हैं खासतौर पे पहाड़ी क्षेत्रों में, वे मौसम को ज़रूर ध्यान में रख करके यात्राएं करें ताकि मौसम की वजह से किसी तरह का नुकसान लोगों को ना झेलना पड़े। और इसके साथ ही येलो अलर्ट की भी बात कही गई है। मौसम विभाग की तरफ से सात जुलाई तक येलो अलर्ट जो है वो जारी किया गया है। अगर बारिश की बात करें तो पिछले 24 घंटों के दौरान नालागढ़, शिलारू, नारकंडा, अर्की, कुफरी, कंडाघाट, शिमला, कोटखाई, करसोग, राजगढ़, सराहन, पछाद में बारिश रिकॉर्ड की गई है और ये पैंसठ मिलीमीटर से ग्यारह मिलीमीटर तक की ये बारिश है जो रिकॉर्ड की गई है। इसके साथ ही तापमान की बात करें, क्योंकि मौसम बदला हुआ है, बारिश हो रही है और इस वजह से तापमान में भी तेज़ी से गिरावट जो है वो देखने के लिए मिल रही है। ऊना का न्यूनतम तापमान 24.8 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया है। हमीरपुर में 22.7 डिग्री सेल्सियस है। बिलासपुर में 24 दस, चौबीस डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान इस समय बना हुआ है। कांगड़ा की बात करें तो 23.4 डिग्री सेल्सियस, चंबा में 23 डिग्री, सोलन में 21 डिग्री सेल्सियस तापमान इस समय बना हुआ है। नाहन में 20.2 डिग्री सेल्सियस, केलांग में 12.6 डिग्री सेल्सियस, कल्पा में 13.5 डिग्री सेल्सियस तापमान बना हुआ है और शिमला में 17.4 डिग्री सेल्सियस इस समय तापमान बना हुआ है। बात भाजपा नेताओं की करते हैं और ये भाजपा के लिए बहुत दुखद खबर है पूरे प्रदेश भर के लिए, जो इन नेताओं से जुड़े हुए लोग थे और इन नेताओं का अपने क्षेत्र में काफ़ी होल्ड था और काफ़ी लोग जो हैं वो इनके साथ जुड़े हुए थे। बात करेंगे सोलन जिला से। सोलन जिला में आज पूर्व नगर परिषद अध्यक्ष और बघाट बैंक के चेयरमैन पवन गुप्ता का निधन हुआ है और चंडीगढ़ के अस्पताल में ये दाखिल थे, इनका उपचार चल रहा था। हृदय संबंधी दिक्कत थी इन्हें, जिसकी वजह से उपचार के लिए चंडीगढ़ गए थे, लेकिन यहाँ आज उनका निधन हो गया है। ये भाजपा के लिए एक बहुत बड़ा झटका है और इस के साथ ही नालागढ़ के पूर्व नगर परिषद अध्यक्ष धर्मेंद्र राणा का भी निधन हो गया है। इनका भी हृदय गति रुकने से निधन हुआ है। धर्मेंद्र राणा बार काउंसिल के भी अध्यक्ष थे नालागढ़ में और इसके साथ ही भाजपा में अलग अलग पदों पर अपनी सेवाएं देते रहे हैं। इसके साथ अगर पिछली बात करें तो पिछले आ, कल आ, कामगार कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष राकेश बबली का निधन हुआ था और जिस समय वे किन्नौर जा रहे थे तो रास्ते में हृदय गति रुकने से उनका निधन हो गया। आज उनका अंतिम संस्कार किया गया है। भाजपा के लिए और उनके चाहनों वाल चाहने वालों के लिए, जो इन तमाम नेताओं के साथ जुड़े हुए लोग थे, उनके लिए ये एक बड़ा झटका है, बड़ा सदमा है। और आज भाजपा के जो मुख्यमंत्री समेत तमाम बड़े नेताओं ने इन नेताओं के निधन पर शोक व्यक्त किया है। भाजपा का पूरा खेमा शोकाकुल है और इसके साथ ही तमाम पूरे प्रदेश भर से जो लोग हैं वो इन नेताओं के निधन पर शोक जता रहे हैं। इसके साथ ही बात पुलिस भर्ती की करते हैं। आज पुलिस भर्ती को लेकर के परीक्षा का आयोजन किया गया था और इस परीक्षा को लेकर के तमाम पुख्ता प्रबंध किए गए थे, अलग अलग सेंटर निर्धारित किए गए थे। अगर पूरे प्रदेश भर की बात करें तो सतासी कुल जो परीक्षा केंद्र हैं वो पूरे प्रदेश भर में तय किए गए थे और इन परीक्षा केंद्रों के लिए जो कुल आवेदक आवेदन जारी आवेदकों ने जिनको हिस्सा लेना था वो पिचहत्तर हज़ार आठ सौ तीन कुल आवेदक थे। लेकिन इसमें से जो पिछली बार पेपर लीक हुआ था उसे देखते हुए 122 आवेदकों को अयोग्य घोषित कर दिया गया था। यानी परीक्षा से पूर्व ही 122 आवेदक जिनके नाम पुलिस पुलिस पेपर लीक मामले में सामने आए थे उन्हें नहीं इस इन इस परीक्षा में बुलाया गया। और इसके साथ ही आज जिन आवेदकों को बुलाया गया था उनकी कुल संख्या पिचहत्तर हज़ार छः सौ इक्यासी थी, जिन्हें आवेदन जिन आवेदकों को परीक्षा में हिस्सा लेना था। लेकिन इस में से छः हज़ार दो सौ चौवन आवेदक दूसरी बार की परीक्षा में भी छः हज़ार दो सौ चौवन आवेदक जो हैं वो परीक्षा देने नहीं पहुंचे। कुल परीक्षा का जो परसेंटेज है, जो बानवे प्रतिशत कुल जो आवेदक हैं वो इस परीक्षा में हिस्सा लेने के लिए आज पहुंचे थे। और अगर अनुपस्थित आवेदकों की बात करें तो कांगड़ा जिला में एक हज़ार सात सौ छियासी आवेदक अनुपस्थित रहे हैं परीक्षा से और ये सबसे बड़ा आंकड़ा पूरे प्रदेश भर में है। मंडी में नौ सौ नवासी और चंबा में आठ सौ इक्यावन, इसके साथ ही सिरमौर में छः सौ बानवे, ऊना में तीन सौ सतासी, शिमला में चार सौ सैंतालीस, हमीरपुर में दो सौ साठ। इस तरह से एक पूरा ये आंकड़ा है जहां से जो आवेदक हैं वो परीक्षा देने नहीं पहुंचे। अगर पूर्व की बात करें तो जो पूर्व में परीक्षा आयोजित हुई थी 27 मार्च को ये लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया था और इस परीक्षा में चौहत्तर हज़ार सात सौ सत्तावन उम्मीदवारों को हिस्सा लेना था और इसमें से हिस, जो हिस्सा लिया था जो कुल आवेदक थे इसमें से छब्बीस हज़ार तीन सौ छियालीस आवेदक ऐसे थे जिन्होंने इस परीक्षा को पास कर लिया था और सैंतालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ जो आवेदक थे वो फेल हो गए थे, वो इस परीक्षा को पास नहीं कर पाए थे। लेकिन परीक्षा के दौरान ही जो प्रश्न पत्र है वो लीक हो गया था और ये पूरा मामला सामने आया। गग्गल में इस संबंध में पहली बार एफ I R दर्ज हुई थी और इसके बाद का पूरा जो सिलसिला चला उसमें परीक्षा को रद्द कर दिया गया। और इस मामले को लेकर के पिछले कल ही एक बड़ा अपडेट सामने आया है। इसमें चार्जशीट दाखिल की है और इक्यानवे कुल लोग हैं जिनके खिलाफ ये चार्जशीट दाखिल की गई है। इसमें से 20 दलाल हैं, एक अभिभावक और 70 अभ्यर्थी हैं जिनके खिलाफ ये चार्जशीट तैयार की गई है। और इसके साथ अगर गिरफ्तारियों की बात करें तो पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में अब तक एक सौ इकहत्तर लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है जो इस भर्ती परीक्षा से किसी न किसी तरह से जुड़े हुए थे और इसमें से सैंतालीस लोग ऐसे हैं जो अभी भी पुलिस हिरासत में हैं। बात आज की करें तो आज सभी सेंटरों पर पुख्ता इंतजाम किए गए थे। किसी को भी आ, किसी यंत्र के साथ परीक्षा केंद्र में आने की इजाज़त नहीं थी। पूरी तलाशी के साथ सभी आवेदकों को दाखिल होने की अनुमति दी गई और उसके बाद पूरी परीक्षा आयोजित हुई है। इसमें प्रबंध भी परीक्षा केंद्रों तक पहुंचने के लिए प्रबंध भी किए गए थे और उनका लाभ कहीं ना कहीं आवेदकों को आज मिला है। बात HRTC कंडक्टरों की करते हैं। HRTC कंडक्टरों ने वेतन विसंगति दूर ना होने को लेकर के एक बड़ा फैसला किया है। 12 जुलाई से हड़ताल की चेतावनी दे दी है और 700 पूरे प्रदेश भर के कंडक्टर हैं जो इस हड़ताल में शामिल हो सकते हैं। यानी 12 जुलाई से HRTC की जो बसें चल रही हैं उनमें व्यवधान पड़ सकता है और HRTC की बसें रुक सकती हैं, हड़ताल हो सकती है। ये 12 जुलाई तक का समय सरकार को दिया गया है, निगम को दिया गया है ताकि जो HRTC के कंडक्टर हैं जो जूझ रहे हैं पे कमीशन पे ग्रेड पे को लेकर के उनकी समस्या का समाधान जो है वो किया जा सके।
कंडक्टरों की बात करें तो इनकी सीधी सी समस्या है। इनका कहना है कि चौबीस सौ रुपये ग्रेड पे दिया जाता था इनको, लेकिन जो नया वेतनमान लागू किया गया है उनमें इनका जो ग्रेड पे है वो कम होकर के उन्नीस सौ रुपये रह गया है। यानी ग्रेड पे में पाँच सौ रुपये का नुकसान इनको झेलना पड़ रहा है और जो लाभ मिलने थे उनकी जगह इन्हें नुकसान हुआ है और ये इन्हें मंजूर नहीं है। इनका साथ में ये भी कहना है कि दो हज़ार छः में पटवारी, क्लर्क, फॉरेस्ट गार्ड और अन्य जो श्रेणियां हैं, हैं कंडक्टर को शामिल इनमें किया जाए तो ये सभी श्रेणियां बराबर रखी गई थी, लेकिन 2006 के बाद कंडक्टर को इनकी श्रेणियों से अलग कर दिया गया। बाकी जो श्रेणियां हैं उनमें प्रमोशन जो चैनल है वो वैसे ही चलता रहा, लेकिन कंडक्टरों की जो प्रमोशन है वो प्रभावित होती रही। अब ये 2006 से ही जो अन्य श्रेणियां हैं उनके बराबर ग्रेड पे की भी मांग कर रहे हैं और ये एक बड़ा मसला बन चुका है। और 12 जुलाई तक का इन्होंने समय दे दिया है। 12 जुलाई तक अगर फैसला नहीं हो पाया तो इसके बाद HRTC के लिए ये एक बड़ी खतरे की घंटी हो सकती है। परिवहन निगम के 700 कंडक्टर एक साथ हड़ताल पर जा सकते हैं और व्यवस्था को संभालना आने वाले दिनों में मुश्किल हो सकता है। बात जीबी बी GPVA की करते हैं और जो वेटनरी सहायक पंचायतों में तैनात किए गए थे उन्होंने घेराव की चेतावनी दी है। ये पशुपालन निदेशक का घेराव करने वाले हैं क्योंकि जो इनकी मांगे हैं वो पूरी नहीं हो पा रही हैं। इनका कहना है कि 850 कर्मचारी कुल प्रदेश भर में इनके हैं जो 2010 में मुख्यमंत्री पशुधन आरोग्य योजना के तहत तैनात किए गए थे, जो पूरे प्रदेश भर में पशु औषधालय उस दौरान खोले गए थे उनमें इनकी तैनाती की गई, लेकिन इनकी जो नियुक्ति के बाद इन्हें नियमित पे स्केल मिलना था उसके लिए कोई नीति का निर्धारण नहीं किया गया और इसके इसकी वजह से इन्हें अब नुकसान झेलना पड़ रहा है। इस दौरान जब इन्होंने सरकार पर दबाव बनाया तो पाँच साल के बाद जब इनका सेवा काल हुआ था, पाँच साल के बाद इन्हें अनुबंध पर लगाया गया और लेकिन इन्हें एम्प्लॉय कोड और तीन प्रतिशत जो इंक्रीमेंट सालाना मिलना था उसे नहीं दिया गया और दर्जा इनका अनुबंध कर्मी का था, लेकिन अनुबंध कर्मियों के बराबर इन्हें जो सम्मान मिलना चाहिए था, जो इन्हें वेतन अदायगी होनी चाहिए थी या जो अन्य भत्ते इनके लिए तय किए गए थे वो इन्हें नहीं मिल पाए। और अब इनका कहना है कि ये भी प्रदर्शन करेंगे, अपनी मांग जो ये लगातार तमाम जिलों से उठाते रहे हैं, अब प्रदेश मुख्यालय में राजधानी में पहुंचकर ये मांग को उठाएंगे और जो निदेशक हैं पशुपालन विभाग के उनका घेराव करेंगे। कल ये बड़े स्तर पर हंगामा जो है वो शिमला में होने वाला है और इसे लेकर के चेतावनी जारी हो चुकी है। और अब जो GPVA के 850 ये कर्मचारी हैं इनकी मांग सरकार किस तरह से सुनती है, ये देखने वाली बात होगी। और कल का जो इनका ऐलान है उसमें ये किस तरह से सरकार तक अपनी बात पहुंचा पाते हैं और किस तरह से इनका हजूम जो है वो शिमला पहुंचता है, ये एक बड़ी बात देखने वाली होगी। बा-, इसके साथ ही बात अब वन विभाग की करते हैं। प्रदेश भर में नया वन क्षेत्र विकसित करने की तैयारी वन विभाग की तरफ से की गई है। पंद्रह हजार हेक्टेयर पर इस बार पौधारोपण होगा और ये पौधे उन जगहों पर लगाए जाएंगे जो जगहें फिलहाल खाली पड़ी हुई हैं, जंगली जो इलाके हैं जो वन विभाग के अधीन का क्षेत्र, क्षेत्र है और वहाँ पे खाली जगह है, वन विभाग उसे अब हरियाली से हरियाली उगाएगा। यानी पंद्रह हजार हेक्टेयर कुल चयन पूरे प्रदेश भर में किया गया है और इस चयन के आधार पर अब पौधारोपण किया जाएगा। इसमें वन विभाग का सीधा तर्क है कि जो केंद्र सरकार से रिपोर्ट जारी होती है, जो पिछले चार सालों में हर दो साल के बाद जो रिपोर्ट आती है, उसमें हिमाचल के लिए एक सुखद खबर आती रही है, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में जो रिपोर्ट सामने आई थी उसमें सत्ताईस वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र जो है उसके बढ़ने की बात कही गई थी और जो दो हज़ार इक्कीस में इसके बाद जो रिपोर्ट आई उसमें नौ दशमलव तैंतालीस वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र के बढ़ने की बात कही गई। और ये बढ़ोतरी सिर्फ इसी वजह से हो पाई है क्योंकि वन विभाग जो है वो योजनाबद्ध तरीके से पौधारोपण कर रहा है और इसकी सुरक्षा के लिए वन रक्षकों को तैनात किया जा रहा है। साथ ही जो ग्रामीण क्षेत्र हैं जहां पे पौधारोपण हो रहा है उन क्षेत्रों के जो लोग हैं उन्हें भी सुरक्षा की जिम्मेदारी दी जा रही है ताकि जो पौधे उगाए जा रहे हैं उन्हें किसी तरह का नुकसान जो है वो ना पहुंच सके। इसके साथ अगर नुकसान की बात करें तो अभी तक जो फायर सीजन गुजरा है यानी अप्रैल से लेकर के मानसून सीजन आने के पहले तक, तो इसमें साढ़े छः करोड़ रुपए का नुकसान वन विभाग को हो चुका है और सत्ताईस सौ से ज़्यादा, दो हज़ार सात सौ से ज़्यादा अग्निकांड की घटनाएं विभिन्न वन क्षेत्रों में हुई हैं और इन वन क्षेत्रों का तमाम जो आंकड़ा है वो अब मुख्यालय में जमा किया जा रहा है और जिन इलाकों में ज़्यादा नुकसान हुआ है उन्हें बजट निर्धारित किया जाएगा, अतिरिक्त बजट, और इसके आधार पर ही पौधारोपण समेत जो अन्य गतिविधियाँ हैं वो संचालित की जाएंगी। ये वन विभाग की आने वाले दिनों की योजना है जिस पर अब फिलहाल काम चल रहा है। बात सिलाई अध्यापिकाओं की करते हैं। आज बहुत सी ग्राम पंचायतों में ग्राम सभा का आयोजन किया गया था, लेकिन हड़ताल की वजह से जो जिला परिषद कर्मचारियों की हड़ताल चल रही है उस वजह से ग्राम सभाओं का आयोजन पूरा नहीं हो पा रहा था और इसे देखते हुए विभाग ने सिलाई अध्यापिकाओं को ये जिम्मेदारी दी थी कि वे पंचायत सचिवों की भूमिका निभाएं या जो अन्य पद हैं उनकी भूमिका निभाएं और जो ग्राम सभाओं में चर्चा होती है उन्हें नोट किया जाए और उन्हें सरकार तक पहुंचाया जाए। किसी तरह ग्रामीण जो ग्राम सभाओं में पहुंचते हैं उन्हें खाली हाथ ना लौटाया जाए, इसके लिए सिलाई अध्यापिकाओं की तैनाती कर दी गई थी। लेकिन हड़ताल का हालांकि बहुत बड़ा असर बड़े पैमाने पर देखने के लिए मिला है और इस वजह से जो ग्राम सभाएं हैं वो पूरी तरह साबित नहीं हो पाई हैं, पूरी तरह से नहीं उन पे जो असर है वो पूरा देखने के लिए मिला है। हालांकि जो सिलाई अध्यापिकाएं हैं उन्होंने अपनी खूब भूमिकाएं निभाई हैं और इस दौरान वो ड्यूटी पर मौजूद रही। इनके साथ ग्राम रोजगार सेवक भी कई पंचायतों में मौजूद रहे हैं और जो लोग ग्राम सभाओं में पहुंच रहे थे उनकी क्या समस्याएं हैं, किस तरह के मामले ग्राम सभाओं में उठ रहे हैं, उन पर इनकी बिल्कुल नज़र बनी हुई थी। और जिला परिषद कर्मचारियों की बात करें तो जिला परिषद कर्मचारी पिछले सात दिनों से लगातार हड़ताल पर हैं और इनकी हड़ताल की वजह से पंचायतों में कामकाज जो है वो पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है। इसमें मुख्य तौर पे बात करें तो परिवार रजिस्टर में नाम दर्ज करवाना, परिवार विभाजन, आय व्यय का ब्यौरा, बीपीएल सूची में नाम दर्ज करवाना समेत पंचायतों के जो कार्य हैं जिनमें सचिवों की सीधी भूमिका है वो प्रभावित हो रहे हैं। और पंचायतों में आज अभी तक हड़ताल के सात दिन हो चुके हैं और जो मांग है जिला परिषद के अधीन जो कर्मचारी हैं, जिला परिषद काडर के जो कर्मचारी हैं, उनकी मांग पूरी नहीं हो पा रही है। लगातार सरकार के समक्ष अपनी मांग रख रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल जो उनकी मांग है उसे सुना नहीं गया है और इस वजह से असर जो है वो पंचायतों में अब देखने के लिए मिल रहा है। बात पॉलीथीन बैन को लेकर के करते हैं। सिगरेट की पैकेट पर जो पॉलीथीन लगा होता है अगर वो बरामद हो जाता है तो पाँच साल तक की कैद हो सकती है। ये जो नए कानून सामने लागू हुए हैं, पहली जुलाई से जो व्यवस्था तय की गई है उसके अनुसार ये नियम तय किया गया है, जिसमें पाँच साल तक की कैद का प्रावधान है और इसके साथ ही जुर्माने की भी बात कही गई है। एक लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। सिगरेट की पैकेट पर जो प्लास्टिक लगा होता है उसको लेकर के ये जुर्माने की व्यवस्था की गई है, क्योंकि तमाम जो प्लास्टिक है उसे बैन किया गया है और इसको अब लागू करने की जो तैयारियां हैं वो शुरू हो चुकी हैं और इसके साथ ही दिशा निर्देश तय कर दिए गए हैं। बात प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की हम इस समय कर रहे हैं और प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने दो टूक शब्दों में कहा है कि प्लास्टिक को किसी भी रूप में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और सिगरेट की छोटी सी पैकेट के पर भी प्लास्टिक मिलता है तो पाँच साल तक की कैद हो सकती है और इसके लिए जो तैयारियां हैं वो पूरे स्तर पर पूरे प्रदेश भर में कर ली गई हैं। हालांकि बात करें तो चिप्स, कुरकुरे और दूध ब्रेड संबंधित जुड़ी जो भी अन्य उत्पाद हैं उन पर फिलहाल किसी तरह का प्रतिबंध नहीं लगाया गया है और सिंगल यूज प्लास्टिक पर ये प्रतिबंध है। हालांकि आने वाले दिनों में इसे बदला जा सकता है और इस संबंध में चर्चाएं जो हैं वो विभागों में फ़िलहाल हो रही हैं। बात शास्त्री अध्यापकों की करते हैं और शास्त्री अध्यापकों ने भी, शास्त्री प्रशिक्षित अध्यापकों ने भी धरने की चेतावनी दी है। उनका कहना है कि उनकी आ, मांग जो है वो पूरी नहीं हो पा रही है। सात माह से ये नियुक्ति का इंतज़ार कर रहे हैं लेकिन इनकी नियुक्ति नहीं की जा की गई है। पोस्ट कोड 813 के तहत पाँच सौ बयासी ये कुल अभ्यर्थी हैं जिन्होंने कमीशन पास किया है और इसके बाद इनकी तैनाती होनी है, लेकिन तैनाती के लिए लंबा समय लग रहा है और इससे इनकी नाराज़गी जो है वो बढ़ती जा रही है। 20 दिसंबर 2020 को लिखित परीक्षा हुई थी, उसके बाद ये परीक्षा का परिणाम एक साल के बाद 21 दिसंबर 2021 को घोषित किया गया। जब ये भर्ती आयोजित हुई थी इसमें 50 फीसदी जो कोटा है वो बैच आधार पर भरा जाना था, जबकि 50 फीसदी कोटा सीधी भर्ती से होना था। और जो बैच आधार पर कोटा था, परीक्षा के तत्काल बाद जिस तरह से परिणाम सामने आए तो बैच आधार पर तैनातियां कर दी गई, लेकिन जो सीधी भर्ती से जो परीक्षा के माध्यम से आ रहे थे उनके लिए जो रास्ते हैं उनके रास्ते रुक गए और भर्ती नहीं हो पाई और अब इन्हें ये नुकसान उठाना पड़ रहा है। पाँच सौ बयासी कुल ये आवेदक पूरे प्रदेश भर से हैं और अब नाराज़गी भी इनकी इनकी तरफ से जताई जा रही है। इनका कहना है कि जल्द से जल्द परिणाम जो है वो जिस पर स्टे फ़िलहाल लगा हुआ है उसके लिए कुछ सरकार की तरफ से भी कदम उठाए जाने चाहिए ताकि इनकी जो इंतज़ार है वो ख़त्म हो सके। बात बिजली बोर्ड कर्मचारियों की भी करते हैं। बिजली बोर्ड कर्मचारी बीओडी की जो हाल फिलहाल में एक बैठक हुई थी उससे नाराज़ हैं और इन्होंने 11 जुलाई से धरने की चेतावनी दे दी है। इनका कहना है कि जो इनकी मांगे हैं उन्हें पूरा नहीं किया गया है। बीओडी की बैठक भले ही आयोजित हुई हो और उसमें तीन से चार मांगों पर विचार किया गया, इनकी तीन से चार मांगे ही पूरी हो पाई, जबकि इन्होंने पूरा एजेंडा जो है वो बोर्ड के समक्ष रखा था और इन्हें उम्मीद थी कि बोर्ड इनकी तमाम मांगों को पूरा करेगा, लेकिन जो अन्य मांगे जो इनकी छूट गई हैं और जब तक बोर्ड उन पर फैसला नहीं कर लेता तब तब तक ये अपनी बात से पीछे नहीं हटेंगे। और 18 जुलाई से इन्होंने तय किया है कि 50 फीसदी जो कर्मचारी हैं वो पूरी तरह से हड़ताल पर चले जाएंगे, यानी आ, हड़ताल इनको 18 जुलाई से जो 50 फीसदी कर्मचारी हैं वो प्रदर्शन में हिस्सा लेंगे, पर 50 फीसदी जो कर्मचारी हैं वो अपनी ड्यूटी निभाएंगे, यानी 50 फीसदी कर्मचारी 18 जुलाई से प्रदर्शन शुरू करेंगे। जो इनकी मांगे हैं उन पे अगर बात करें तो बिजली बोर्ड कर्मचारी यूनियन ने जूनियर टीममेट जूनियर हेल्पर का पदनाम टीममेट और हेल्पर करने, 48 जो श्रेणियां हैं उनके वेतनमान को बहाल करने, कंप्यूटर ऑपरेटर के वेतनमान को नीचे लाने के कार्यालय के आदेश को वापस लेने, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT और junior office assistant accounts computer operator की पदोन्नति भर्ती, पदोन्नति नियम बनाने, कनिष्ठ अभियंता power house fitter fireman foreman और कनिष्ठ अभियंता एमएनटी के पदों के लिए नॉन आईटी कर्मियों के लिए, आईटीआई कर्मियों के लिए पदोन्नति सर्विस क्राइटेरिया 10 से 7 वर्ष करने समेत जो तमाम इनकी मांगे हैं वो इन्होंने बोर्ड के समक्ष रख दी हैं। इसके साथ ही बात करें अगर भाजपा की तो भाजपा भाजपा का हैदराबाद में आज सम्मेलन हुआ है और राष्ट्रीय कार्यकारिणी की ये बैठक थी और इस बैठक के दौरान हिमाचल के नेता भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर समेत अन्य तमाम नेता थे और उन इन्होंने हिमाचल को किस तरह से आगे विधानसभा चुनाव की तैयारियां हिमाचल कर रहा है, हिमाचल में अब तक आ, क्या कुछ किया गया है और क्या कुछ कर करने की जो गुंजाइश है वो बाकी है, इसके ऊपर चर्चा इन्होंने की है। इसके साथ आ, ही अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री ये भी मौजूद थे और इनका कहना है कि इन्होंने कांग्रेस पर सीधा हमला बोला है। इनका कहना है कि कांग्रेस परिवार की पार्टी है, परिवार ही इसे चला रहा है और जो भाजपा है उससे कार्यकर्ता सदस्य जुड़े हुए हैं जो कहीं भी किसी भी पद पर पहुंच सकते हैं मेहनत के करने के साथ। और इसके साथ ही बात कंप्यूटर शिक्षकों की करते हैं। कंप्यूटर शिक्षकों ने अब डाइंग कैडर में ही भर्ती मांग ली है। इनका कहना है कि जो डाइंग कैडर हैं उनमें इन, इन्हें शामिल के लिए कर लिया जाए, इनकी जो नियुक्तियां हैं वो डाइंग कैडर को बदल करके इन्हें तैनाती उसमें दी जाए। इनका कहना है कि जो आउटसोर्स कमेटी इनके लिए बनाई गई थी जिसके तहत इन्हें लाया जाना था, उससे बड़ी कुछ राहत अभी इन्हें फ़िलहाल मिलती हुई नज़र नहीं आ रही है। 21 सालों से नौकरी का तैनाती का इंतज़ार, नियमित तौर पे तैनाती का इंतज़ार ये कर रहे हैं, लेकिन इनकी जो उम्मीद है वो लगातार उसमें देरी हो रही है। पूरे प्रदेश भर में तीन एक हज़ार तीन सौ इक्कीस कुल ये कंप्यूटर शिक्षक हैं जो अब डाइंग कैडर में ही तैनाती की मांग कर रहे हैं।
बात कांग्रेस की करते हैं। कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव की तैयारी शिमला से करने का फैसला किया है और अब सिलसिलेवार तमाम प्रदेश भर के जो बड़े नेता हैं वो शिमला में आएंगे, मौजूद रहेंगे और इस दौरान जो पार्टी कार्यालय हैं वहां से बैठकें लेंगे, मीडिया से बातचीत करेंगे और इस क्रम को दो दिन के अनुपात में शामिल किया गया है। इसमें अभी बात करें तो विपक्ष में उपनेता हर्षवर्धन चौहान पिछले कल शिमला में थे और अब मुकेश अग्निहोत्री नेता प्रतिपक्ष कल मौजूद रहेंगे और इसके साथ ही पूर्व मंत्री कौल सिंह ठाकुर दो दिन के बाद शिमला में होंगे। ये एक पूरा पूरी व्यवस्था कांग्रेस पार्टी ने की है और इस व्यवस्था के मुताबिक ही पार्टी अब आने वाले दिनों में चुनाव की तैयारी करेगी। विधानसभा चुनाव के साथ ही के पहले शिमला में नगर निगम चुनाव भी होने हैं और इसे लेकर के भी कांग्रेस ने अब तैयारियां जो हैं वो ज़ोरों से शुरू कर दी हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। मुझे राकेश शर्मा को इजाज़त दीजिए, आपसे फिर मुलाकात होगी। आपके जितने तमाम सवाल अभी बुलेटिन के दौरान सामने आए हैं इन्हें विभागों तक पहुंचाया जाएगा और तमाम विभागों से इनकी जो जानकारी है वो ली जाएगी। खबरों के माध्यम से दिव्य हिमाचल समाचार पत्र में इन्हें प्रकाशित किया जाएगा और बुलेटिन के माध्यम से भी इनकी जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे और इस जानकारी को हमेशा पहुंचाया जाता है। फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, नमस्कार।